दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम aaj ki baat के साथ मैं उर्मिलेश। दोस्तों, ओपिनियन पोल्स की बाढ़ आ गई है टेलीविजन चैनलों पर। ऐसा लगता है कि हर दिन कोई ना कोई चैनल ओपिनियन पोल दिखाता रहता है और एक बार नहीं दिखाता, कई कई बार रिपीट करता है ताकि लोग उसको देखते रहें। जो भी आंकड़े परोसे जा रहे हैं, चुनाव की जो भी भविष्यवाणी की जा रही है, उसको लोग अपने जेहन में, अपने दिमागों में लगातार रखते जाएं। इस पर अपोजिशन के नेता काफी खासे नाराज हैं, क्योंकि ओपिनियन पोल आमतौर पे सत्ताधारी जो दल है उसी के पक्ष में बोलते हैं। अब आप देखा आपने बंगाल में ही, बंगाल में कितनी बड़ी मार्जिन से जीत हुई ममता बनर्जी की पार्टी टीएमसी की, लेकिन वहां भी ओपिनियन पोल जो थे वो दिखा क्या रहे थे आप सब जानते हैं। लेकिन दोस्तों, जो विपक्ष के नेता बैन की बात कर रहे हैं कि ओपिनियन पोल को बैन कर दिया जाए, इस तरह के सर्वेक्षणों को बैन कर दिया जाए, क्या यह सही है? या जो टेलीविजन चैनल कर रहे हैं वो सही है? हम इस पर जरूर अपनी टिप्पणी रखेंगे कि आखिर इस पर क्या स्टैंड होना चाहिए। लेकिन मैं ओपिनियन पोल्स के बारे में मैं कुछ ठोस बातें आपके साथ जो मेरे निजी अनुभव की हैं, जो एक जर्नलिस्ट के तौर पे मैंने अनुभव किया, वो मैं पहले आपसे शेयर करना चाहता हूं। बात 2004 की है। 2004 में दोस्तों आपको याद होगा लोकसभा का चुनाव हुआ था और लोकसभा का वो चुनाव जो था इंडिया शाइनिंग का चुनाव था। पूरे देश में शोर था, टेलीविजन चैनल देखिए, अखबार देखिए, जहां भी जाइए इंडिया शाइनिंग, इंडिया चमक रहा है, इंडिया दमक रहा है, इंडिया इंडिया गजब का मतलब विकास कर गया है, चारों ओर इंडिया की कीर्ति जैसे लगता है डुगडुगी बज रही है। तो इंडिया शाइनिंग का जो नारा था, जो बहुत जबरदस्त मार्केटिंग उसकी हुई थी, उसके शोर में ऐसा लगता था कि एनडीए की सरकार, जो भारतीय जनता पार्टी के बड़े दिग्गज नेता अटल बिहारी वाजपेयी की अगुवाई में सरकार उस समय थी, और वो लगता था कि उसकी वापसी 100% होने जा रही है। जितने ओपिनियन पोल थे सारे बता रहे थे कि वाजपेयी जी फिर से वापस आ रहे हैं और बड़े बहुमत से आ रहे हैं, ठीक ठाक बहुमत से। अब हम लोग, खासकर मैं उस दिन, उस समय दोस्तों एक देश, देश के एक बहुत बड़े अखबार का नेशनल ब्यूरो में था, उनके नेशनल पॉलिटिकल ब्यूरो में, और हम लोगों को कभी महाराष्ट्र भेजा जाता था, कभी केरल भेजा जाता था, कभी आंध्रा, कभी कहीं। तो तमाम लोग जो है घूम रहे थे, कोई यूपी भी घूम रहा था, कोई बिहार घूम रहा था, और सारे के सारे जो नेशनल पॉलिटिकल ब्यूरो के मेंबरान थे वो अपनी अपनी रिपोर्ट पेश करते थे। इसके अलावा हमारा ब्यूरो भी था और वो ब्यूरो के लोग भी अपनी रिपोर्ट पेश करते थे। तो हम पत्रकारों के दिमागों में एक अजीब तरह की कंडीशन या एक लगता था कि एक ऐसा माहौल बना दिया गया है हम लोगों के यहाँ ऑफिस में कि अगर हम लोग कोई जमीनी रिपोर्ट पेश करते हैं जिसमें संजोगवश सत्ताधारी दल का उम्मीदवार हारता नजर आ रहा है हमें, या हमारी रिपोर्ट में सत्तारूढ़ दल की जो स्थिति है चुनाव में वो डमाडोल अगर हमको लग रही है और हम वो लिख रहे हैं, तो हम डरते थे। डरते इसलिए थे कि जितने चैनल थे वो बता रहे थे कि नहीं तो जीत रहा है, यहां तो उसकी जीत पक्की है जी। तो दफ्तरों में चारों तरफ हमने देखा कि उन दिनों अखबार के दफ्तरों में भी और आज भी टेलीविजन चैनल लगे होते थे, तो लोग अपने रिपोर्टरों की कॉपी रिपोर्ट पढ़ने से पहले या देखने से पहले टेलीविजन देखते थे कि वहां क्या बता रहा है। तो एक क्रिएट कर दिया गया था माहौल कि इंडिया शाइनिंग का वो जो चुनाव 2004 का था, अटल बिहारी वाजपेयी बहुमत की सरकार के साथ वापस आ रहे हैं। कुछ एक चैनल ऐसे थे जो सरकार बनती दिखा रहे थे लेकिन पूर्ण बहुमत नहीं दे रहे थे, लेकिन कोई ये नहीं कह रहा था कि अपोजिशन की सरकार बनेगी। और उस आपको मैं बताऊं कि औसत जो सबका था वो कोई जैसे स्टार न्यूज, स्टार न्यूज उन दिनों हुआ करता था और सी वोटर, उसका 275 सीट का आंकड़ा था कि एनडीए को मिलेगा वाजपेयी जी की अगुवाई में। उसी तरह से आ, आ, उनका जो यूपीए के बारे में था, उनका कहना था कि ये 200 भी नहीं पूरा करेगा, 180, 185, 186 तक ये रह जाएगा। लेकिन दोस्तों हुआ क्या? हुआ ये कि वाजपेयी सरकार कामयाब नहीं हो सकी। भारतीय जनता पार्टी की अगुवाई में जो एनडीए था उसको बहुमत नहीं मिला और 2004 में ही यूपीए की अगुवाई में मनमोहन सिंह की सरकार बन गई। हमने वो देखा। तो जो रिपोर्टर रिपोर्ट धरती से कर रहे थे, जमीनी स्तर से कर रहे थे और क्षेत्रों में घूम घूम कर कर रहे थे, ये जो सर्वे हैं उनका दिमाग खराब कर रहे थे, उनके संपादकों का दिमाग खराब कर रहे थे और पूरे के पूरे देश की जनता का दिमाग खराब कर रहे थे। तो अब जैसे 2015 का आप चुनाव देख लीजिए बिहार का, सारे के सारे सर्वे कह रहे थे कि भारतीय जनता पार्टी आ रही है, भारतीय जनता पार्टी आ रही है, लेकिन हुआ क्या? लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार का अलायंस था और, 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 और उनकी पार्टी को बहुमत मिल गया और बहुत अच्छा बहुमत मिला उस चुनाव में भी। और 2015 में हुआ था, मोदी जी आ चुके थे, मोदी जी ने कैंपेन किया था और जबरदस्त कैंपेन किया था। हम ऐसे अनेक आपको उदाहरण दे सकते हैं। तमिलनाडु में तो एक इलेक्शन में कमाल का कमाल हो गया, जितने सर, जितने प्रिडिक्शन थे सारे गलत उल्टे साबित हो गए।
तो हमारा ये कहना है कि अगर आप चैनलों के सर्वेस पर जाइए, ओपिनियन पोल पर जाइए, यहाँ तक कि exit poll जिनकी करेक्टनेस जो है, जिनकी एग्जैक्टनेस जो है वो ज़्यादा रहनी चाहिए, क्योंकि आप दावा कर रहे हैं कि जो लोग वोट दे के लौट रहे हैं आप उनसे ओपिनियन ले रहे हैं, उनकी बात कह रहे हैं, लेकिन वो भी गलत। तो अगर हम एक मोटा अनुमान लगाएँ तो अपने देश में ओपिनियन पोल्स जो हैं, exit poll नहीं, ओपिनियन पोल्स, वो 90 परसेंट से ज़्यादा गलत साबित हुए हैं। यस, 90 परसेंट से ज़्यादा। अब दूसरी बात कि ओपिनियन पोल्स क्या फिर करते हैं। दोस्तों, हमारा जो एक जर्नलिस्ट के तौर पे आकलन है कि मोस्ट ऑफ द, मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं most of the opinion poll opinion create करते हैं। उनका मकसद होता है जनता के बीच, मतदाताओं के बीच किसी दल, किसी पार्टी, किसी कैंडिडेट, किसी नेता के लिए ओपिनियन बनाना, उनके लिए उनके दिमागों में, लोगों के दिमागों में अच्छी भावना बनाना और कुछ के प्रति बुरी भावना बनाना, यानी किसी को बिल्कुल जीतता हुआ एकदम साबित कर देना और किसी को हारता हुआ बता देना। अब ये सर्वे कैसे होते हैं? कोई सर्वे करने वाला बताता है कि उसने बहुत विशाल सैंपल लिया है, यानी अनेक लोगों का उसने ओपिनियन लिया है, लेकिन अनेक लोगों का ओपिनियन लेने से या दावा करने से आपका सर्वे सही होगा, इसकी क्या गारंटी है? दुनिया भर में जो सर्वेज के बारे में, सर्वेक्षणों के बारे में जो वैज्ञानिक अध्ययन हुआ है, उसमें सैंपल की साइज़ से ज़्यादा महत्व इस बात का दिया गया है कि सैंपल में, यानी सर्वेक्षण के दौरान जिन लोगों का ओपिनियन आप ले रहे हैं, उनका सिलेक्शन आपने कैसे किया है। यानी अगर ग्रेटर कैलाश में आपने 50 लोगों से सर्वे किया, मुनीरका मुनीरका में 10 लोगों से सर्वे किया, मैं दिल्ली की बात कर रहा हूँ, आरके पुरम में 5 लोगों से सर्वे किया और त्रिलोकपुरी में एक से भी सर्वे नहीं किया, तो कोई जरूरी नहीं है कि आपका 10,000 का सैंपल सर्वे सही साबित हो। हो सकता है कि 500 का ही ओपिनियन लेना या सैंपल साइज सही साबित हो, अगर आपने रिप्रेजेंटेशन, आपने प्रतिनिधित्व जो है ज़्यादा से ज़्यादा डाइवर्स आपका है, अलग अलग ढंग के लोगों से आपने ओपिनियन ली है। अब बिहार में आप गए और आप मुंगेर में हूँ बैठे हैं, धनबाद में या झारखंड के धनबाद में आप गए और लोकसभा का चुनाव हो रहा है हर प्रदेश में, और आपने केवल अमीर लोगों से बात कर ली या सिर्फ केवल उत्पीड़ित समाज के बिल्कुल गरीब लोगों से बात कर ली और आपका बिल्कुल सही ओपिनियन हो जाएगा, ऐसा हो नहीं सकता। तो यह भी एक बड़ी बात है। तो दोस्तों, कुल मिलाकर जो मेरा ये कहना है कि ओपिनियन पोल अपने देश में वैज्ञानिक पद्धति को अपनाने के बजाय राजनीतिक दल, डोमिनेंट फोर्सेस, यहाँ तक कि कारपोरेट, इन लोगों की मिली भगत कहीं ना कहीं दिखाई देती है। और कुछ एक ऐसे टेलीविज़न चैनलों ने एक बार तो प्रोग्राम भी दिखा दिया था, कार्यक्रम दिखा दिया था, उन्होंने स्टिंग ऑपरेशन किया था और बहुत सारे सर्वे करने वालों का चेहरा उतर गया। वो नेताओं से मिलकर के ओपिनियन बना रहे थे, नेताओं से बात करते थे, नेताओं के लोगों से बात करते थे कि हम ऐसा ओपिनियन दे देंगे, ऐसा सर्वे दे देंगे जिससे कि आपको फ़ायदा होगा, और उसके एवज में वो कुछ उनसे चाहते थे। हम बहुत डिटेल में उस बारे में नहीं जाएँगे क्योंकि वो मेरा सर्वे नहीं था, वो किसी चैनल ने दिखाया था स्टिंग ऑपरेशन, और उसकी प्रामाणिकता को लेकर मेरी कोई टिप्पणी नहीं है। लेकिन ये बात आई, ये बात सामने आई, लोगों ने देखा। तो अपने देश में इस तरह का भी वाकया हुआ है। अब इसके अलावा दोस्तों एक तीसरी बात भी है कि अगर ये ओपिनियन पोल ज्यादातर ओपिनियन लोगों में बनाने के लिए केवल हो रहे हैं तो फिर इलेक्शन कमीशन क्यों इन इनके बारे में गंभीरता से नहीं सोचता। हर इलेक्शन में ये आमतौर पे पिटीशन दिया जाता है, स्टेटमेंट दिया जाता है। इस बार भी उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर, जो पूर्व फॉर्मर चीफ मिनिस्टर हैं और समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष हैं, उन्होंने कहा है कि इनको बंद कराया जाए। अनेक जगहों पर हुआ है, जहां जहां चुनाव होते हैं आमतौर पे अपोजिशन के लोग सवाल उठाते हैं कि ओपिनियन पोल उनको गलत ढंग से पेश कर रहा है। ये नेता आपस में करते रहते हैं, मैं उस पर नहीं जाऊँगा, लेकिन आखिर होना क्या चाहिए। दोस्तों एक और बात मैं आपको बताऊँ, ये कोई नई बात नहीं है, भारत में ही नहीं है कि राजनेताओं और ओपिनियन पोल कराने वाले लोगों के बीच में एक बहुत गहरा रिश्ता दिखाई देता है। कई ऐसे ओपिनियन पोल करने वाले लोग हैं जो ओपिनियन पोल करते करते किसी पार्टी के राज्यसभा में आ गए, मेंबर बन गए, कोई बड़े नेता बन गए, कोई उनको बड़ा ओहदा मिल गया। ऐसे भी बहुत सारे उदाहरण हैं। ओपिनियन पोल कराने वाले लोग विभिन्न पार्टियों के ओहदेदार बने हैं अपने ही देश में, प्रवक्ता बने हैं उस पार्टियों के, और कई ऐसे हैं जो जिनकी पार्टियों से संबद्धता है वो छुपी हुई है, लेकिन वो ओपिनियन पोल के बड़े-बड़े स्टार बन जाते हैं। तो एक वैज्ञानिक पद्धति से किया जाने वाला काम कैसे अपने देश में उसकी पूरी छवि गिरा दी गई है, उसको डिस्क्रेडिट कर दिया गया है, ये अजीब सा उदाहरण अपने देश में है।
मैं आपको एक ऑस्ट्रिया का उदाहरण दूँगा दोस्त। दोस्तों, ऑस्ट्रिया में वहाँ के जो चांसलर हैं उनका नाम है फॉर्मर चांसलर सेबेस्टियन कुर्ज। अब ये सेबेस्टियन कुर्ज साहब, इनको इस्तीफा देना पड़ा। ये अभी पिछले साल की बात है, 2021 के आखिरी दिनों में। और उनको अक्टूबर में <clears throat> ये चांसलर साहब जो थे, इनको इस्तीफा देना पड़ा। क्यों देना पड़ा मालूम है? इनको इस्तीफा इसलिए देना पड़ा क्योंकि इन्होंने कुछ वर्ष पहले ओपिनियन पोल जो हुए थे वहाँ, उन ओपिनियन पोल्स को अखबारों में जो कवरेज मिला उसमें उनकी सहभागिता होने का आरोप लगा और इसको करप्शन का एक बड़ा मामला माना गया। तो ये जो मीडिया में ओपिनियन पोल को ज़्यादा तरजीह देकर छपवाने का जो स्कैंडल सामने आया, स्कैम सामने आया, ये उनके खिलाफ एक बड़ा इशू बन गया। और दुनिया में पहली बार ओपिनियन पोल और मीडिया में ओपिनियन पोल छपाने के पूरी की पूरी योजना के लिए एक चांसलर को, यानी हेड ऑफ स्टेट को इस्तीफा देना पड़ा। ऑस्ट्रिया ऐसा पहला देश बना। लेकिन अपने देश में, अपने देश में अगर ओपिनियन पोल को लेकर चाहे जितनी बातें हों, लेकिन इलेक्शन कमीशन भी नहीं सुनता। इसलिए मेरा मानना है दोस्तों, अब आपको उदाहरण मैं दे दूँ बिल्कुल ताजा ताजा कि बंगाल में जब पिछली बार चुनाव हो रहा था, हाल ही की बात है, तो सारे के सारे ओपिनियन पोल ज्यादातर वो ऐसे थे जो बीजेपी को बढ़त दे रहे थे ज्यादातर, और टीएमसी को मैंने देखा है कि ज्यादातर एक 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 ओपिनियन पोल आया और उस ओपिनियन पोल ने टीएमसी को 104 से 121 सीटें दी थी, 104 से 121, और ये बहुत बड़े-बड़े चैनलों पर दिखाया गया। उसने बीजेपी को एक सौ बासठ से एक सौ पचासी सीटें दी थी। इसी तरह से एक एक exit poll आया, उसने बीजेपी को 138, 148 के बीच में सीटें दी, टीएमसी को 128 और 138 के बीच में। तो मेरा ये कहना है कि ये जो इस तरह के जो सर्वे आए, इन सर्वेज को आप क्या कहेंगे? इसी तरह से मैं अनेक आपको ऐसे उदाहरण दे सकता हूँ, और वो आपके आप, आप कहीं से भी आप गूगल कर लीजिए, आप गूगल करके भी खोज सकते हैं कि कितने सर्वे भारत में गलत साबित हुए हैं। अब ये सर्वे दोस्तों इसलिए इसमें इंटरेस्ट है नेताओं का और सर्वे कराने वालों का क्योंकि लोकनीति और लोकनीति का एक की स्टडी एक बताती है कि अपने देश में कुल मिलाकर तकरीबन पैंसठ परसेंट लोगों में से तैंतालीस परसेंट लोग जो हैं हवा देकर, हवा देखकर वोट करते हैं। और भारत में सौ में पैंतीस लोग ही कमिटेड वोटर हैं। सौ में पैंतीस लोग यानी पैंतीस परसेंट लोग कमिटेड वोटर हैं कि कांग्रेस को, बीजेपी को, सीपीएम को या किसी भी पार्टी को वोट करना ही है उनको, लेकिन वो विचारों पर वोट देते हैं। लेकिन जो पैंसठ परसेंट लोग हैं उनका कोई कमिटमेंट नहीं किसी पार्टी के साथ है, और उन पैंसठ परसेंट में तैंतालीस परसेंट लोग हवा देखकर वोटिंग करते हैं। तो ये जो ओपिनियन पोल हैं जो टेलीविजन पर हर आदमी के बेडरूम में घुस जाते हैं, ये दरअसल इन 43 परसेंट लोगों को बेहद प्रभावित करते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, और हवा बनाते हैं। तो ओपिनियन पोल कई बार जो पार्टी के कैंपेनर हैं, बड़े-बड़े नेता हैं, स्टार प्रचारक, उनसे भी ज्यादा कारगर काम करते हैं अपने देश में, क्योंकि अपने देश में जिस तरह से ओपिनियन पोल को महत्ता दी जा रही है, जैसा मैंने पहले कहा कि सुबह, दोपहर, शाम, रात हमेशा चलते रहते हैं, हर दिन चलते रहते हैं कई बार। तो ये जो ओपिनियन पोल की जो पूरी की पूरी कहानी है, बिल्कुल आखिर में मैं कहूँगा दोस्तों कि मैं ओपिनियन पोल को बैन करने का पक्षधर नहीं हूँ, बिल्कुल नहीं हूँ, लेकिन मतदान के पहले जो बैन की बात की है इलेक्शन कमीशन ने, उसकी अवधि बढ़ाई जानी चाहिए, उसकी अवधि बढ़ा देनी चाहिए। इतने सारे चरणों में आजकल चुनाव हो रहे हैं, आप प्रत्येक चरण, जो भी पहला चरण है उसके 10 दिन पहले आप या 7 दिन पहले ही तय कर लीजिए, कोई ओपिनियन पोल ना आवे। और दूसरी बात, आप चूँकि गैप ले रहे हैं 7 चरण 8 चरण का चुनाव, पहले चरण और आखिरी चरण के बीच में कोई ओपिनियन पोल, कोई exit poll नहीं आना चाहिए, इवन ओपिनियन पोल नहीं आना चाहिए, no opinion poll at all. और तीसरी बात, ओपिनियन पोल जो आ रहे हैं, ये सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि लोग अपना सैंपल और सैंपल में जो उनका सिलेक्शन का तरीका है, जो उनके मुख्य पार्टिसिपेंट हैं, सबके बारे में वो पब्लिक को जानकारी दें। और जो टेलीविजन चैनल दिखा रहे हैं वो भी उस सर्वे को, उसकी पूरी जो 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 उसकी पद्धति है, जो उसका तरीका है, जो उसका मैकेनिज्म है, जो उसके पार्टिसिपेंट हैं, जो टीम है, कहां कहां विजिट किया, इसका भी आंकड़ा दें। क्योंकि इतना बदनाम हो गए हैं हमारे देश के ओपिनियन पोल कि लोगों को इस तरह की वैज्ञानिक पद्धति पर भी संदेह होने लगा है। इसलिए मैं दोस्तों, भारत के तमाम विपक्षी आज के जो नेता हैं उनकी तरह मैं बैन के पक्ष में नहीं हूं, लेकिन मैं इस पक्ष में हूं कि चुनाव आयोग को चाहिए कि इसको वैज्ञानिक ढंग से सर्वे कराने के लिए ओपिनियन पोल में लगी कंपनियों को, टेलीविज़न चैनलों को, मीडिया को बाकायदे एक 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 ऐसा एक एक ऑनरेबल ढंग का एक रेगुलेशन ज़रूर सामने लाए और उसमें ज़रूरत के हिसाब से जो एडिटर्स गिल्ड ऑफ़ इंडिया है, जो और जो मीडिया ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनसे भी सलाह ले और इसके बाद इस तरह का एक तरीका खोजा जाए जिससे कि किसी को ये ना लगे कि अंकुश लगाया जा रहा है, लेकिन ओपिनियन पोल को निरंकुश ढंग से अब बिना किसी बाधा के प्रचार करने की, प्रोपेगेंडा करने की खुली छूट भी नहीं मिलनी चाहिए। इसलिए दोस्तों, बिल्कुल आखिर में ओपिनियन पोल की जो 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 पूरी की पूरी पद्धति है, वो दरअसल आज के दौर में हमारे देश में किसी पार्टी, किसी नेता, किसी विचार के प्रति ओपिनियन पैदा करने के काम आ रही है। ये इस तरह की वैज्ञानिक पद्धति का अपमान है और इसका ज़रूर समाधान खोजा जाना चाहिए। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।